नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Genius Chalk पे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे percentage के एट्थ पार्ट की। अगर आपने सेवेंथ पार्ट तक percentage के सारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी वीडियोस जाकर देखें प्लेलिस्ट में, ताकि आपको ये टॉपिक और भी ज़्यादा अच्छे से एट्थ पार्ट में समझ में आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों एट्थ पार्ट में हम क्या-क्या देखने वाले हैं उसके लिए हम देखते हैं क्या-क्या हमारे क्वेश्चंस होंगे, क्या-क्या कंटेंट होगा। सबसे पहले हम देखेंगे कंबाइंड percentage निकालना। इसको हम Aggregate Percentage भी बोलते हैं, कई एग्जाम्स में पूछा गया है। जैसे ये वाला क्वेश्चन देखिए, इसके बाद में यहाँ पे Aggregate Percentage पूछा हुआ है, वेटेड percentage भी इसको बोलते हैं। इसके बाद हम देखेंगे ये वाला टाइप जिसमें कई बार ऐसे पूछ लेता है कि कितने पेपर में सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा आए हैं। ये आपका यूपीएससी में भी आया है। इसके बाद हम देखेंगे, ये देखिए थोड़ा सा डिफरेंट टाइप है, कितना परसेंट उसको दिया जाए ताकि वो पास हो जाए। ये हमारे पिछले टाइप जो हमने सेवेंथ पार्ट में डिस्कस किया था उससे थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है। ओवरऑल में कुछ दिया हुआ है और इंडिविजुअली सब्जेक्ट्स में कुछ दिया हुआ है, उसको पास करवाना है। ये देखिए Aggregate Percentage, यहाँ पे सेम, यहाँ पे Comparison दिया हुआ है। देखिए ये एस बी आई पी ओ में आया है, ये बिल्कुल डिफरेंट लैंग्वेज का क्वेश्चन है। ये वही टाइप जिसमें किसी स्पेसिफिक percentage से ज़्यादा नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स हमें बताने होते हैं। इसके बाद Comparison कि किसने कितने परसेंट लिए, ये भी एक नया टाइप रहेगा आपके लिए। इसके बाद में देखिए ये वाला जिसमें हम ऐसे कुछ क्वेश्चंस होते हैं कि ओवरऑल सेवेंटी परसेंट चाहिए, तो इसमें हम Alligation मेथड लगाते हैं, ये भी हम देखेंगे कैसे इसको यूज़ करेंगे। ये तीनों टाइप एक ही है। इसके बाद पासिंग फेल वाले हमने लास्ट क्लास में भी किए थे, लेकिन इसमें एक नया टाइप जुड़ जाएगा जिसमें हम बात करेंगे फर्स्ट क्लास विद Distinction में। तो अगर इस तरह से पास करवाना हो तो फिर कैसे हम हैंडल करते हैं वो भी देखेंगे। ये तीनों टाइप एक है। इसके बाद ये हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि अब हमें थोड़ा सा हाई लेवल जाना है, तो एक एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिया है। इसके बाद देखिए सीडीएस में पासिंग मार्क्स मैक्सिमम मार्क्स पे क्वेश्चन आया है बिना वैल्यूज दिए, वेरिएबल पे बेस्ड, तो डिफरेंट रहेगा थोड़ा सा, देखेंगे। इसके बाद CAT में कुछ क्वेश्चंस आए हैं मार्क्स को लेके, ये भी देखेंगे ट्वेंटी एटीन का। इसके बाद SSC मेंस में ए बी सी डी में Comparison दिया होता है, वहाँ पे कैसे हम इसको हैंडल करते हैं percentage रेशियो की ट्रिक से, ये देखेंगे। इसके बाद ये देखिए CAT में एक नया टाइप आया था जिसमें पासिंग स्कोर चाहिए था, लेकिन कुछ डिफरेंट तरीके से लैंग्वेज लिखी हुई थी, पोस्ट रिव्यू मार्क्स हमें जो है इसको बढ़ाना था। इसके बाद ये नया टाइप है, इसमें देखिए यहाँ पे Sum of marks की बात करता है, ये अभी तक हमने बात नहीं की है, इसका भी शॉर्टकट देखेंगे। ये मेंस में आया हुआ है क्वेश्चन आपका।
इसके बाद ये लास्ट में फिर से Comparison बेस्ड हो गया। दोस्तों ये सारे टाइप हम देखेंगे, तो चलिए अगर आपने देख लिया है कि क्या-क्या हम देखने वाले हैं तो मुझे लगता है आप रेडी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ में। ए ने 72% स्कोर किया, मैक्सिमम मार्क्स 900 थे। तो देखिए ये ए है, इसने 72% स्कोर किया है और दूसरे एग्जाम में इसने 80% स्कोर किया है। जिसमें 72 स्कोर किया है उसमें मार्क्स थे 900, जिसमें 80 स्कोर किया है उसमें मार्क्स थे 700। आपको बताना है कि कंबाइंड Percentage कितनी है दोनों ही पेपर्स की मिला के। तो देखिए कंबाइंड के लिए हम क्या लगाते हैं, वेटेड एवरेज का कॉन्सेप्ट लगाते हैं। यहाँ 72 मार्क्स है, यहाँ 80 मार्क्स, 80% है, यहाँ 72% है। तो आप देख सकते हो कि दोनों में या तो आप इसको ऐसे कर सकते हो कि 72% आप 900 का निकालो और 80% आप 700 का निकालो, है ना, और ओवरऑल मार्क्स से डिवाइड कर दो, तो यहाँ से आपका कंबाइंड Percentage आ जाएगा। और दूसरा वे है वेटेड एवरेज। इसमें हम क्या करते हैं कि पहले एग्जाम में 72%, दूसरे में 80%, इसमें आपके मार्क्स थे 900 और इसमें आपके मार्क्स थे 700। तो सबसे पहले ये जो नंबर होता है इसका रेशो लिया जाता है मेरे दोस्त। तो जैसे ही रेशो लिया तो ये आपका काफ़ी हद तक सिंप्लीफाई हो जाता है। जैसे ही आप देख रहे हैं ये सिंप्लीफाई हो गया। अब यहाँ पे 9 है, अब यहाँ पे 7 है। अब देखिए ये हमारे मार्क्स Percentage है, तो 72% और यहाँ 80%। तो आप देख पा रहे हैं कि 72% तो दोनों में है, तो हम 72% को एक एज्यूम्ड कंबाइंड Percentage मान लेते हैं। तो अगर 72% है तो यहाँ पे तो ज़ीरो डिफरेंस है, और ये ज़ीरो डिफरेंस क्योंकि ये भी 72 ही है और हमने कंबाइंड एवरेज भी 72 मानी है, और यहाँ ये ज़ीरो का गैप है और ये 9 जो है मार्क्स के लिए, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे देखिए 72 और 80 में कितने का फ़र्क है, 8% का फ़र्क है। तो अगर 8% का फ़र्क है और ये फ़र्क 7 जो है मार्क्स के लिए रहेगा, तो आप देखिए तो ये हमने मल्टीप्लाई कर दिया, और यहाँ टोटल नंबर कितने हैं, नाइन प्लस सेवन, ये हो जाएगा आपका 16। तो अब आप सॉल्व करिए, देखिए तो ज़ीरो हो गया, और यहाँ से आगे अगर आप सॉल्व करोगे तो ये 56 हो जाएगा। तो इसका मतलब हमारा जो डेटा है वो ये बन गया कि 72% तो हमने माना ही था, प्लस 56% ये, और इसको डिवाइड करना है आपने 16 से। तो अगर आप इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये आएगा फोर फोर सा और ये फोर फोर्टीन सा, ये आपका टू हो जाएगा, ये आपका सेवन हो जाएगा। यानी कि 72% प्लस सेवन बाई टू परसेंट होता है थ्री बाई फाइव परसेंट, और इसका मतलब करेक्ट आंसर हो जाएगा 75.5%। तो ये हमने वेटेड एवरेज के कॉन्सेप्ट से जल्दी कर लिया। तो 75.5 विच इज़ ऑप्शन ए, यही हमारा क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। SSC मेंस का ये क्वेश्चन है। बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। कैंडिडेट को तीन पेपर्स के लिए बैठना था, ए, बी और सी। कैंडिडेट ने 75% ए में, यानी कि यहाँ पे 75%, बी में 80% और सी में 60% मार्क्स स्कोर किए। उसके बाद तीनों पेपर की वेटेज अलग से दी हुई है, तो कितनी वेटेज है, तो पहले ए की वेटेज है यहाँ पे 40%, उसके बाद में 50% और ये है 10%, यानी कि टोटल 100 वेटेज है। तो सबसे पहले आप इस वेटेज का ही रेशो ले लीजिए, तो ये रेशो जो आएगा ये आएगा 4 और 5 और 1, ये रेशो आ गया हमारा नंबर का। और एवरेज जो स्टूडेंट ने स्कोर किए हैं वो मार्क्स हमें पता है, तो यहाँ से अब आप वेटेड एवरेज लगा के सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि इन्होंने पूछा है कि total combined average, combined average को आप जानते हो वेटेड एवरेज भी कहते हैं। ये हमने एवरेज की क्लास में भी और मिक्सचर Alligation की क्लास में भी बहुत ही अच्छे तरीके से सीखा था। तो अब हम डायरेक्टली उसको यूज़ करेंगे। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके दोनों के वीडियोस देख सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आपके लिए लिंक यहाँ पे लगा दूंगा। तो देखिए 75%, 80%, 60%, तो आप देख रहे हैं 60% तो ये स्कोर कर ही रहा है, तो 60% को एवरेज मान लेते हैं। तो 60% और 75% में गैप कितने का है, 15% का, और ये 4 मार्क्स के लिए है, मतलब आप बोल सकते हैं कि 4 सब्जेक्ट्स के लिए ये है, या इसकी वेटेज कितनी है, 4। इसके बाद में 80% और 60% में 20% का गैप है, और ये 5 जो है आपके, अ, इसकी वेटेज कितनी है, 5। इसके बाद में 60 में तो 0 का ही गैप है और ये एक सब्जेक्ट के लिए, और डिवाइडेड बाय टोटल वेटेज, तो आप देख रहे हैं 10 है, 5 प्लस 4 प्लस 1। तो यहाँ से सॉल्व कर लीजिए, ये आपका 60% हो गया, इसके बाद में ये आपका 100% हो गया, और यहाँ पे 10 है। तो आप देख रहे हैं कि ये हो गया 160 बाय 10% यानी कि 16%। तो 60% हमने मानी थी और 16% और एक्स्ट्रा आ गई, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 60% प्लस 16%, और इसको आप लिख सकते हैं कि 76%। बिल्कुल प्रीवियस वाले मेथड से ही हमने किया जिससे हमने लास्ट क्वेश्चन किया। 60% हमने एवरेज मानी और अब गैप देख लिया, तो ये 75 और 60 का गैप 15 और ये इसकी वेटेज 4, तो हर किसी को 4 एक्स्ट्रा मिलेंगे। यहाँ 20 का डिफरेंस है और ऐसे 5 सब्जेक्ट्स हैं, और यहाँ 0 का डिफरेंस है, यहाँ 1 और यहाँ पे 10, तो 5 प्लस 4 प्लस 1 10, तो ये 60% तो था ही, प्लस 160 बाय 10, तो 16% एक्स्ट्रा, तो 76%, तो ये हो गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट टाइप देखिए, 6 पेपर्स हैं, मैक्सिमम मार्क्स इस बार कहा सेम है। अब ये डिफरेंट टाइप हो गया, ये आपका एवरेज पे बेस्ड क्वेश्चन हो गया। Five six seven eight nine और टेन, ये आपके क्या हो गए, आपके मार्क्स का प्रपोर्शन हो गया। और कहते हैं ओवरऑल, अब जो लास्ट क्वेश्चन में हमने देखा था वो हमें दिया हुआ है, कंबाइंड percentage दिया हुआ है। कहते हैं ओवरऑल सिक्सटी परसेंट उन्होंने स्कोर किया है, तो कितने पेपर्स में उन्होंने सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा स्कोर किया है। देखिए अगर सारे एग्जाम्स के मार्क्स, जो मैक्सिमम मार्क्स है वो सेम है, तो अब देखिए ये सारे क्या है कि कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स के टर्म में उन्होंने स्कोर किया है। मान लीजिए अगर हंड्रेड मार्क्स का पेपर है तो यहाँ इन्होंने फिफ्टी स्कोर किया है, बोल सकते हैं ना, जैसे इसको नंबर बनाना है तो फिफ्टी, यहाँ सिक्सटी, यहाँ सेवेंटी, यहाँ एटी, यहाँ नाइन्टी, यहाँ हंड्रेड, है ना। ये अब देख सकते हैं इनका रेशो यही आएगा फाइव सिक्स सेवन और एट नाइन टेन। अगर हंड्रेड मार्क्स का पेपर है सब में तो उन्होंने इतने स्कोर किए। और आप जानते हैं ये सब क्या है, ये आपके कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स हैं, है ना। यानी कि पाँच छः सात आठ नौ दस कॉन्सेक्यूटिव नंबर है। कॉन्सेक्यूटिव नंबर की एवरेज क्या होती है, first plus last by two. Average की क्लास में बहुत अच्छे से देखा था, तो first plus last by two या फिर second plus second last by two, बात वही है, छः प्लस नौ बाय टू, है ना। और third plus third last by two, तो थर्ड आपका सेवन है तो यहाँ पे भी सेम आ रहा है seven plus eight by two. तो इन सब में आप देखोगे फिफ्टीन बाय टू आ रहा है, जो कि आपका सेवन पॉइंट फाइव होता है। इसका मतलब कंबाइंड एवरेज जो है, जो आपकी कंबाइंड एवरेज है मेरे दोस्त, वो होनी चाहिए यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव, है ना। कितनी होनी चाहिए, सेवन पॉइंट फाइव, ये वाला नंबर सेवन पॉइंट फाइव होना चाहिए। तो यहाँ देखिए, और इसको आप ऐसे भी देख सकते हो कि अगर हमारे पास छः कॉन्सेक्यूटिव नंबर है तो हम आधे इधर कर दें और आधे इधर कर दें, है ना, क्योंकि एवरेज का मतलब होता है अगर उनका डिफरेंस सेम है तो आप आधे आधे करके बीच की, बीच का जो टर्म है वो देख लो। तो भाई तीन इधर किए, तीन इधर किए, तो सात और आठ के बीच में जो नंबर आएगा वही हमारा एवरेज होगा। और सात और आठ के बीच में क्या आता है, साढ़े सात आता है, क्योंकि आप दो नंबर्स के एवरेज ऐसे निकालते हो, seven plus eight by two, तो ये होता है फिफ्टीन बाई टू, जिसको आप सेवन पॉइंट फाइव भी बोलते हो मेरे दोस्त। तो ये सेवन पॉइंट फाइव हो गया, तो सेवन पॉइंट फाइव एवरेज है, यानी कि यही आपका Aggregate Percentage है। यानी कि अब आप ये बोल सकते हो कि सिक्सटी परसेंट की जो वैल्यू है, क्योंकि वो एवरेज था तो वो सेवन पॉइंट फाइव है। अब इन्होंने कहा कि इससे कम कितने हैं, सिक्सटी परसेंट से कम कितने, तो आप देखिए पाँच छः सात आठ नौ दस, तो ये हमारा रेशियो था। अब हमने ये देख लिया कि हमारा जो सेवन पॉइंट फाइव है वही हमारी कंबाइंड एवरेज है। इसका मतलब कंबाइंड एवरेज से कम कितने सब्जेक्ट में स्कोर कर रहा है, तो आप देख सकते हो इन तीन सब्जेक्ट्स में जो स्टूडेंट है वो सेवन पॉइंट फाइव यानी Aggregate Percentage से कम स्कोर कर रहा है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा option B which is three. अगर पूछता कि सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा कितने एग्जाम में, तो वो भी आप देख सकते हो, एक दो तीन, तो तीन ही एग्जाम में सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा स्कोर कर रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B which is three. और ये आपका आया UPSC CSAT के ट्वेंटी वन एग्जाम में। टोटल मार्क्स हैं किसी सब्जेक्ट में जो कोई एग्जाम हो रहा है उसमें टू हंड्रेड, इसके थ्री कंपोनेंट्स हैं, एक है थियरी, एक है प्रैक्टिकल और एक है प्रोजेक्ट। और percentage वेटेज आपको दिया हुआ है फिफ्टी परसेंट थियरी में और टेन परसेंट प्रोजेक्ट में, यानी कि प्रैक्टिकल में फोर्टी परसेंट चाहिए होंगे क्योंकि टोटल हंड्रेड परसेंट हमें बनाना होता है वेटेज, तो फोर्टी परसेंट यहाँ चाहिए। अब कहता है एक क्राइटेरिया और है कि प्रैक्टिकल में इंडिविजुअली सिक्सटी परसेंट और आने चाहिए, मतलब जो भी यहाँ पे फोर्टी परसेंट की टोटल वैल्यू होगी उसका फोर्टी, उसका सिक्सटी परसेंट आना चाहिए। तो सिक्सटी परसेंट ऑफ फोर्टी हो गया सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर परसेंट मिनिमम हमें पास करने के लिए चाहिए प्रैक्टिकल एग्जाम में। अब टोटल मार्क्स कितने हैं, टू हंड्रेड, तो इसका मतलब हमें ट्वेंटी फोर परसेंट निकालना पड़ेगा टोटल मार्क्स का, है ना। देखिए ये आपका ये टोटल जो ये वाला टोटल है ये हंड्रेड परसेंट आपका वेटेज वाला है, है ना। तो इसमें से जो फोर्टी परसेंट प्रैक्टिकल के मार्क्स हैं उनका सिक्सटी परसेंट चाहिए अकेले प्रैक्टिकल में, क्योंकि एक अलग से क्राइटेरिया दिया हुआ है सिक्सटी परसेंट प्रैक्टिकल में अकेले आने चाहिए। इसका मतलब हमें ट्वेंटी फोर परसेंट चाहिए टोटल मार्क्स का, है ना। तो क्योंकि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू टू हंड्रेड है तो ट्वेंटी फोर परसेंट इसका निकालेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी एट, है ना। तो फोर्टी एट मार्क्स हमें चाहिए। अब स्टूडेंट के कितने आए हुए हैं, फोर्टी टू मार्क्स उसके आए हुए हैं, उसको चाहिए फोर्टी एट, इसका मतलब उसको छः मार्क्स और चाहिए पास करने के लिए, क्योंकि मिनिमम कंडीशन है, एटलीस्ट मिनिमम कंडीशन तो पास करेगा तभी वो एग्जाम को भी पास करेगा। तो छः मार्क्स चाहिए और टोटल टू हंड्रेड का पेपर है, तो कितना परसेंट चाहिए, तो आप देख सकते हैं कि सिक्स हमें चाहिए टोटल मार्क्स, मतलब ये ऑब्टेन मार्क्स या जो रिक्वायर्ड मार्क्स हैं वो हो गए, required marks upon total marks into में हंड्रेड, तो सिक्स टू हंड्रेड का कितना परसेंट है, थ्री परसेंट है मेरे दोस्त, तो आंसर भी इसका थ्री परसेंट हो जाएगा, which is option A. Next देखिए, प्रैक्टिकल बेस्ड सब्जेक्ट है, टोटल मार्क्स हंड्रेड है, ब्रेकअप किया हुआ है थियरी, प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट और वीवा वॉइस। तो क्या वेटेज है, forty percent, thirty percent, twenty percent, ten percent. अब यहाँ थियरी में एट्टी परसेंट स्कोर किया जा रहा है, सेवेंटी परसेंट प्रैक्टिकल में, सिक्सटी परसेंट प्रोजेक्ट में और फिफ्टी परसेंट वीवा वो वॉइस में किया जा रहा है। तो आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हो या फिर जैसा हमने पहले किया था, ये वेटेज है, इसको हम सीधा रेशो ले लेते हैं, तो ये cancel, percentage cancel, zero zero cancel हो गया, तो ये आपका वेटेज आ गया four is to three is to two is to one. अब वेटेड एवरेज का कॉन्सेप्ट लगाते हैं। सभी में मिनिमम कितने हैं, फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट को हम मानते हैं कंबाइन एवरेज। अब देखिए ये एटी परसेंट है तो ये थर्टी परसेंट ज़्यादा है और ये चार जो है वेटेज में बटेगा तो चार हो गया मल्टीप्लाई। यहाँ बीस परसेंट ज़्यादा तो ये तीन जो है इसकी वेटेज है तो इंटू थ्री हो गया। इसके बाद में सिक्सटी परसेंट कितना है, सिक्सटी परसेंट आपका टेन परसेंट ज़्यादा है और ये दो सब दो वेटेज के साथ में, और लास्ट में फिफ्टी परसेंट तो ज़ीरो परसेंट है और इंटू वन, और ये टोटल कितने हैं ये सभी, तो four plus three plus two plus one. तो बस अब आपने इसको सॉल्व कर लेना है, आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ से अगर देखें ये आएगा आपका वन ट्वेंटी, आएगा सिक्सटी तो वन एट्टी और ट्वेंटी तो two hundred, two hundred percent हो गया। अपॉन में ये तो ज़ीरो ही हो गया, अपॉन में ये कितने वेटेज था तो चार तीन सात दो नौ और एक दस, तो यानी कि बीस परसेंट एक्स्ट्रा हो गया। पचास परसेंट हमने एज्यूम किया था क्योंकि पचास परसेंट मिनिमम वैल्यू सब में थी और बीस परसेंट एक्स्ट्रा, यानी आंसर हो गया आपका option A that is seventy percent. आप ऐसे अलग अलग भी निकाल सकते हो कि एटी परसेंट ऑफ फोर्टी ऐसे भी निकाल सकते हो, उसमें थोड़ा कैलकुलेशन हो जाएगा। तो आंसर हो गया option A which is seventy percent. Maximum marks paper A C D E, इनके fifty percent, seventy five percent, sixty percent और वन ट्वेंटी फाइव परसेंट है maximum marks of paper B के। तो अगर हम लिखें यहाँ पे ए बी सी डी और ई, बी के हिसाब से सभी जो आपके पेपर हैं उन सबके मार्क्स का Comparison दिया हुआ है। तो जैसे देखिए अगर बी को हंड्रेड ले लें तो ए के होंगे फिफ्टी परसेंट क्योंकि fifty percent of hundred fifty होता है, सी के होंगे सेवेंटी फाइव, डी के होंगे सिक्सटी और ई के होंगे वन ट्वेंटी फाइव, है ना। अब यहाँ पे इसको सिंपल करने के लिए रेशो ले लेते हैं। यहाँ रेशो आएगा टेन, फाइव से सभी कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ पे आएगा आपका फिफ्टीन, इसके बाद में ट्वेल्व और इसके बाद में ट्वेंटी फाइव। तो दोस्तों ये आपके मैक्सिमम मार्क्स का रेशो हो गया ten twenty fifteen twelve twenty five. अब यहाँ पे ऑब्टेन्ड मार्क्स का रेशो दिया है six A B C D E के पैटर्न में, तो ये सिक्स फोर्टीन, इसके बाद में ट्वेल्व और ये नाइन और ट्वेंटी वन। अब हमें यहाँ पे देखना है कि क्या दिया हुआ है। तो देखिए अब ये दो रेशोज अलग अलग है ना, देखिए ये रेशो है और ये भी रेशो है। दो रेशोज को आप तब तक इक्वेट नहीं कर सकते जब तक उन दोनों के अंदर रिलेशन स्टैब्लिश ना हो। तो हमें इनको किसी भी तरह से इन दोनों रेशोज में रिलेशन देखना पड़ेगा कि मान लीजिए कि अगर मैं इसको लिखता हूँ कि ये वाली जो वैल्यूज़ हैं, अगर ये मैं कहूँगा कि सिक्स एक्स है, फोर्टीन एक्स है, ट्वेल्व एक्स है, नाइन एक्स है या ट्वेंटी वन एक्स है, तो मुझे इनका जो वेरिएबल है दूसरे वालों का वो डिफरेंट मानना पड़ेगा। डिफरेंट का मतलब यहाँ पे मुझे मानना पड़ेगा कि ये जो है फिर ये टेन वाई होगा, ये ट्वेंटी वाई होगा, फिफ्टीन वाई होगा, ट्वेल्व वाई होगा और ट्वेंटी फाइव वाई होगा। अब क्योंकि एक्स और वाई की वैल्यू अलग अलग होगी, इस वजह से आप इनको डायरेक्टली रिलेट नहीं कर सकते। तो हमें एक्स और वाई में रिलेशन के लिए यहाँ पे लाइन दी है, देखिए the total percentage score of A and B is sixty percent, यानी अब ए और बी की बात हो रहा है तो अब हम ए और बी पे फोकस करेंगे। हमारे ए और बी कौन कौन है यहाँ पे, तो ये दोनों है हमारे ए और बी, ये वाला पार्ट। तो अब हम इस पे फोकस करेंगे। तो देखिए Aggregate स्कोर का मतलब आप जानते हैं कि क्या होता है कि अगर ए है तो ए का है सिक्स एक्स और बी के हैं फोर्टीन एक्स, ये इसके टोटल ऑब्टेन्ड स्कोर हो गए। और टोटल मार्क्स स्कोर कितने हैं, तो ये है जी ten Y plus twenty Y. और यहाँ पे Aggregate निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इंटू हंड्रेड करते हैं और इसकी वैल्यू दी हुई है सिक्सटी, तो बेसिकली सिक्सटी अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन फाइव। और यहाँ पे देखिए ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी एक्स और ये हो जाएगा थर्टी वाई, यानी यहाँ से ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो गया, तो एक्स अपॉन वाई का जो वैल्यू है वो आ गया मेरे दोस्त नाइन बाई ये टू फाइव ज़ा टेन, तो नाइन बाई टेन, यानी कि आप बोल सकते हो कि x की वैल्यू नाइन रखनी पड़ेगी, y की वैल्यू टेन रखनी पड़ेगी, है ना। तो अब हम यहाँ पे ये वैल्यूज रख लेते हैं। हमें बोला Aggregate Percentage ओवरऑल बताइए, तो अब हम क्या करते हैं, इन सबको ऐड कर लेते हैं, कितने मार्क्स उन्होंने ऑब्टेन किए हैं, क्योंकि Aggregate Percentage का मतलब होगा obtained marks upon total marks और इनटू में हंड्रेड, और बाद में हम मल्टीप्लाई फैक्टर को भी मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो एक्स की वैल्यू हमें पता है क्या है और वाई की वैल्यू भी पता है क्या है। तो इसको अगर ऐड करें तो ये आ गया twenty x plus twelve thirty two और नाइन आपके फोर्टी वन और फोर्टी वन और ट्वेंटी वन सिक्सटी टू आ गए। इसका मतलब ऊपर जो है हमें लिखना पड़ेगा सिक्सटी टू एक्स और नीचे यहाँ पे देखिए इनको ऐड करिए, ट्वेंटी और टेन थर्टी और फिफ्टीन फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और ट्वेल्व फिफ्टी सेवन और फिफ्टी सेवन और ट्वेंटी फाइव, ये आपका हो जाएगा एटी टू, तो ये बन जाएगा एटी टू वाई। और हमें इंटू हंड्रेड निकालना है, यानी अब हमें ये सॉल्व करना है। एक्स की वैल्यू नाइन है, वाई की वैल्यू टेन है, यानी कि ये बन गया आपके पास में सिक्सटी टू इंटू में नाइन अपॉन एटी टू इंटू में टेन और इंटू में हंड्रेड। यहाँ से इसको कैंसिल कर लीजिए, जो भी कटता है काट दीजिए, बाकी सॉल्व कर लीजिए, आंसर आ जाएगा।
बेस जो था इसका वो हमने कर ही लिया है। यहाँ सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका फोर्टी वन, यहाँ सॉल्व करेंगे आ जाएगा थर्टी वन, तो ये आपका बन जाएगा थर्टी वन इंटू नाइन। तो अब इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ थर्टी वन इंटू नाइन आपका नाइन और ये टू सेवन, तो टू सेवन नाइन और एक टेन भी है यहाँ पे, तो टू सेवन नाइन ज़ीरो है ना, तो two seven nine zero upon forty one. तो दोस्तों हमें इसको सॉल्व करना है। तो अब हम बाकी सब रब करते थे, two seven nine zero by forty one बचा, तो टू सेवन नाइन ज़ीरो को फोर्टी वन से डिवाइड करना है। तो इसको आप देखिए कि फोर्टी वन अगर सेवन से करेंगे तो ये ज़्यादा हो जाएगा, तो फोर्टी वन सिक्स से करेंगे तो सिक्स वन ज़ा सिक्स और सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, क्योंकि अगर सेवन से करेंगे तो ये आपका टू एटी सेवन ज़्यादा हो जाएगा, तो ये आएगा थ्री, ये आएगा आपकी थ्री, थ्री थ्री ज़ीरो, और फोर एट ज़ा थर्टी टू होता है तो ये थोड़ा सा जा सकता है टू एटी सेवन से ज़्यादा, तो एट से कर लीजिए, एट वन ज़ा एट और एट फोर ज़ा थर्टी टू, यानी कि टू बचा तो सिक्सटी एट पॉइंट कुछ आएगा। तो करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, S B I P O का है, आप ज़रूर इसको करें। तो आंसर हो गया ऑप्शन ए। तो बस इसमें मेन यही था कि ए और बी को कंबाइन करना था और एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी थी, क्योंकि दो रेशोज दिए हुए थे और उनमें रिलेशन नहीं दिया, दिया था। रिलेशन हमें यहीं से मिला ए और बी से। उसके बाद जैसे ही हमें एक्स और वाई की वैल्यू मिली नाइन और टेन, उसको रख के हमने दोनों रेशोज को फिर सॉल्व कर लिया और हमारा आंसर यहाँ पे आ गया। तो कभी भी दो रेशो हो तो हमेशा ध्यान रखें कि आपको मल्टीप्लाइंग फैक्टर ज़रूर निकाल लेना है उनको सॉल्व करने से पहले। विकास ने तीन एग्जाम दिए हैं, रिस्पेक्टिव रेशो तीनों एग्जाम का तीन पाँच छः है। अब ये आया Indian Council of Agricultural Research में थ्री फाइव सिक्स है, तो ये उसके ऑब्टेन मार्क्स हैं और मैक्सिमम मार्क्स हैं फाइव सेवन और एट, ये रेशो है। अब कहते हैं इन्होंने फिफ्टी परसेंट मार्क्स टोटल दिए हैं, मतलब ओवरऑल Aggregate कितना है, फिफ्टी परसेंट है। तो कितने एग्जामिनेशन में उन्होंने फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा स्कोर किया है। ये सेम टाइप है जो हमने पहले किया था। तो Aggregate यहाँ पे दिया हुआ है और हमें बताना है कि ओवरऑल कितने सब्जेक्ट्स में या कितने एग्जामिनेशन में, यहाँ पे एग्जामिनेशन है तो कितने एग्जामिनेशन में उन्होंने फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा स्कोर किया है। तो सबसे पहले इस फिफ्टी परसेंट के इक्विवेलेंट का रेशो निकाल लेते हैं, तो कंबाइंड एवरेज निकाल लीजिए। तो यहाँ पे आप देखिए कंबाइंड एवरेज कैसे निकालते हैं, ये आपके मैक्सिमम मार्क्स हैं, इनका रेशो दिया है, ये आपके ऑब्टेन मार्क्स हैं। तो देखिए तो ये तीन पाँच और ये छः है, तो सीधे आप कर सकते हो कि तीन तो सब में ही है, तो तीन प्लस, तो यहाँ पे ज़ीरो का गैप है तो ज़ीरो इंटू फाइव, यहाँ पे दो का गैप है, तीन और दो पाँच होते हैं और ये सात ऑब्टेन मार्क्स थे, और यहाँ छः तो ये तीन एक्स्ट्रा हो गए और ये आठ मैक्सिमम मार्क्स थे, तो टोटल मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, five plus seven. Weighted average लगा रहे हैं फिर से, मैं एक ही चीज़ लगा रहा हूँ ताकि आप इसमें पक्के हो जाएं। इसके बाद ये ज़ीरो हो गया, यहाँ पे ये फोर्टीन हो गया और यहाँ पे ये ट्वेंटी फोर हो गया। तो दोस्तों ये हो गया आपके पास में थर्टी एट और नीचे आपके पास ट्वेल्व प्लस एट ट्वेंटी है और ये थ्री प्लस है तो ये नाइनटीन अपॉन टेन है, तो थ्री प्लस वन पॉइंट नाइन, तो ये हो गया आपके पास में फोर पॉइंट नाइन। इसका मतलब फोर पॉइंट नाइन हमारे Aggregate marks है। क्या है, फोर पॉइंट नाइन Aggregate marks है। तो इन्होंने कहा, और इसकी वैल्यू जो है ये फिफ्टी परसेंट के इक्वलेंट है। इन्होंने कहा फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा कितने सब्जेक्ट्स में है। तो अब बस ध्यान से आपको यही देखना है कि भाई फोर पॉइंट नाइन से ज़्यादा कितने सब्जेक्ट्स में है। तो देखिए फोर पॉइंट नाइन से ज़्यादा अगर हम देखना चाहते हैं तो हम देख सकते हैं कि थ्री तो नहीं है, एक तो फाइव है और एक सिक्स है, यही दो हैं। ये फोर पॉइंट नाइन से ज़्यादा है, ये भी ज़्यादा है, तो दो सब्जेक्ट्स में उनके मार्क्स Aggregate marks से ज़्यादा आए हैं क्योंकि Aggregate फोर पॉइंट नाइन आता है और यहाँ पे दो ही सब्जेक्ट्स हैं जिनमें फोर पॉइंट नाइन से ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन किए जा रहे हैं। तो आंसर हो गया आपका ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करुणा और आदिति स्कोर करते हैं फोर थर्टी फोर मार्क्स और थ्री थर्टी सिक्स मार्क्स रेस्पेक्टिवली, एक ही एग्जाम देते हैं। तो हम मान लेते हैं कि एक एग्जाम है, तो ये वो एग्जाम है, इसमें करुणा और आदिति का परसेंट डिफरेंट है। तो आदिति कम स्कोर करती है, करुणा ज़्यादा स्कोर करती है। तो करुणा स्कोर करती है फोर थर्टी फोर मार्क्स और आदिति स्कोर करती है, सॉरी करुणा स्कोर करती है, हाँ जी, आदिति करती है थ्री थर्टी सिक्स। ओहो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करुणा और आदिति स्कोर करती है फोर थर्टी फोर और three thirty six marks, different type है, एक ही एग्जाम में स्कोर करती हैं। अगर करुणा ने sixty two percent marks obtain किए तो आदिति कितना परसेंट ऑब्टेन करेंगी। तो एक ही एग्जाम है, मान लेते हैं कि ये वो एग्जाम है जिसके मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड परसेंट है। इसमें आदिति और Karuna different different percentage obtain करती हैं। करुणा ऑब्टेन करती हैं सिक्सटी टू परसेंट, आदिति का पूछा है और करुणा के मार्क्स आपको दिए हैं, तो ये है जी आपके फोर थर्टी फोर मार्क्स। तो बेसिकली सिक्सटी टू परसेंट की वैल्यू फोर थर्टी फोर मार्क्स है। आपको ये percentage पूछी है कि कितने परसेंट आदिति स्कोर करती हैं। तो देखिए यूनिटरी मेथड से डायरेक्ट कर सकते हैं बिना टोटल मार्क्स निकाले। आप जानते हैं कि फोर थर्टी फोर मार्क्स की वैल्यू है सिक्सटी टू परसेंट। अब हमें परसेंट चाहिए तो हम उसको राइट साइड में रखेंगे, तो एक मार्क की वैल्यू कितनी होगी, sixty two percent upon four thirty four. और आदिति ने कितने स्कोर किए हैं, आदिति ने स्कोर किए हैं यहाँ पर Three hundred and thirty six marks. तो यानी आपको बताना है कि थ्री थर्टी सिक्स मार्क्स की percentage वैल्यू क्या है। तो इसको लिख सकते हैं sixty two upon four thirty four into three thirty six. इसको बस सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा। तो देखिए ये percentage में आएगा, तो यहाँ से अगर हम देखेंगे ये आपका थर्टी वन टू से चला जाएगा, ये हो जाएगा आपका टू वन सेवन। अब देखिए थर्टी वन के वन सेवन ज़ा और थ्री सेवन ज़ा, तो थर्टी वन से सेवन टाइम चला जाएगा, और ये सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और फाइव सिक्स तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो forty eight percent, forty eight percent आपकी वैल्यू हो जाएगी, विच इज़ ऑप्शन डी। ठीक है, तो सीधे कर सकते हैं यूनिटरी मेथड लगा के। तो ये आया आपका SSC सिलेक्शन पोस्ट ट्वेंटी टू के एग्जाम में। नेक्स्ट देखिए ए और बी ऑब्टेन करते हैं फोर एटी एट मार्क्स और इतने मार्क्स, तो सेम टाइप। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप पहले ट्राई करते हैं क्वेश्चन, जब आप एक टाइप कर लेते हो फिर आप ट्राई किया करो, उससे पहले सोल्यूशन मत देखा करो। ए और बी फोर एटी एट मार्क्स ऑब्टेन करते हैं, ए फोर एटी एट, बी करता है थ्री सेवेंटी सिक्स, मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट का एग्जाम है, तो ए के मार्क्स दिए हैं इस बार सिक्सटी वन परसेंट और बी के percentage पूछे हैं, तो फिर यूनिटरी मेथड, तो फोर एटी एट मार्क्स की percentage वैल्यू है सिक्सटी वन परसेंट और यहाँ से कट जाएगा, देखिए ये सिक्सटी वन वन सा और सिक्सटी वन एट सा, तो एक मार्क की वैल्यू होगी one by eight percent. Three seventy six mark की वैल्यू बतानी थी, तो थ्री सेवेंटी सिक्स इसको हम लिख सकते हैं थ्री सेवेंटी सिक्स मार्क्स की value one upon eight percent into three seventy six को सॉल्व कर लीजिए, एट फोर ज़ा थर्टी टू और एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो फोर्टी सेवन percentage में हमारा आंसर आएगा, विच इज़ अगेन यहाँ पे आंसर आ गया आपका option D, that is forty seven percent. Eighty questions थे किसी एग्जाम में, अनीता ने सिक्सटी परसेंट के आंसर दिए जो कि पहले फिफ्टी फाइव क्वेश्चन थे, करेक्ट दिए आंसर। तो पूछ रहे हैं कि रिमेनिंग क्वेश्चंस में से कितने सही आंसर देने होंगे ताकि टोटल सेवेंटी परसेंट हो जाए। तो इसमें आपने लगाना है Alligation. अगर आपने Alligation की वीडियो नहीं देखी है तो आप एक बार देख सकते हैं जाके प्लेलिस्ट में यहाँ पे लगा दूंगा, आप देख लीजिएगा। तो अगर एटी क्वेश्चन है, देखिए सिनेरियो कुछ ऐसा है कि आपके पास ओवरऑल एटी क्वेश्चन है, एटी क्वेश्चन है, पहले फिफ्टी फाइव क्वेश्चन के आंसर किए जा चुके हैं, तो अब कितने रह गए, अब रह गए आपके पास में ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस। तो इनके सिक्सटी परसेंट आंसर जो है करेक्ट है। फिफ्टी फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट किए गए जिसमें से करेक्ट सिक्सटी परसेंट है। पूछना है कि रिमेनिंग ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में कितने करेक्ट परसेंटेजेस होंगे, है ना, ताकि टोटल टोटल ओवरऑल सेवेंटी परसेंट का Aggregate बन जाए, सेवेंटी परसेंट एंटायर एग्जाम में आ जाए। तो यहाँ पे लगाएंगे Alligation. तो Alligation में क्या करते हैं आप जानते हैं, सबसे पहले Alligation लगाएंगे हम। देखिए ये तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, तो सिक्सटी परसेंट ये हमारी पहली प्रायोरिटी है, सिक्सटी परसेंट हमें चाहिए। सेकंड में हमें बताने हैं, तो इसको एक्स परसेंट मान लीजिए, और ओवरऑल सेवेंटी परसेंट चाहिए। और आप जानते हैं कि पहले एग्जाम में कितने मार्क्स हैं, मतलब कितने क्वेश्चंस हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चन नीचे आते हैं। तो यहाँ पे आपके फिफ्टी फाइव क्वेश्चन हैं और यहाँ पे आपके ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। आप जानते हैं यहाँ पे रेशियो लिया जाता है नंबर का, तो अगर आप यहाँ पे नंबर का रेशियो लेंगे तो ये आएगा फाइव और ये आएगा इलेवन। तो बेसिकली क्वेश्चन कुछ ऐसे हो गया कि यहाँ पे हमने लिखा सिक्सटी परसेंट, ये हमें चाहिए था, यहाँ हम फिफ्टी फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे थे और यहाँ ट्वेंटी फाइव करने हैं। ये नंबर हमेशा इनका रेशियो लिया जाता है, तो ये इलेवन हो गया और ये फाइव हो गया, ठीक है। अब यहाँ ओवरऑल हमें सेवेंटी परसेंट चाहिए, ठीक है। तो अगर ओवरऑल सेवेंटी परसेंट चाहिए तो यहाँ सेवेंटी माइनस सिक्सटी, तो ये सेवेंटी माइनस सिक्सटी हो जाएगा आपका टेन, है ना, टेन परसेंट। तो यहाँ ये देखिए ये फाइव है भाई, यहाँ पे जो रेशियो है वो फाइव है और यहाँ जो मिल रहा है वो टेन मिल रहा है। इसका मतलब जो हमें मिल रहा है, जो हमें मिल रहा है वो डबल मिल रहा है, है ना। ये इंटू टू है, यहाँ पे ये टेन है और यहाँ पे फाइव रेशियो है। बेसिकली आप बोल सकते हो कि फाइव एक्स की वैल्यू टेन है, तो भाई एक्स की वैल्यू टू होनी चाहिए। तो ऐसे ही अगर यहाँ पे भी, अब क्योंकि ये दोनों रेशियो में है, तो अगर इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको भी टू से करेंगे, तो यानी यहाँ पे मेरे दोस्त ट्वेंटी टू होना चाहिए, है ना, ट्वेंटी टू परसेंट यहाँ पे आना चाहिए। अब आप Alligation का कॉन्सेप्ट जानते हैं, ये पहले फिफ्टी फाइव क्वेश्चंस थे और ये दूसरे पच्चीस क्वेश्चन थे। तो अगर ये सिक्सटी परसेंट इससे कम है तो यहाँ जो वैल्यू आएगी, यहाँ जो वैल्यू आएगी, क्योंकि सेवेंटी परसेंट ओवरऑल है, वो सिक्सटी और एक और वैल्यू के बीच में होगा। तो अगर सिक्सटी उससे कम है तो यहाँ जो वैल्यू आएगी वो सेवेंटी से ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा seventy percent plus twenty two percent, जिसको आप बोल सकते हो ninety two percent, which is option B. तो Alligation से इसको आपने करना है, तो नाइन्टी टू परसेंट हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बस आपने ये ध्यान रखना है, Alligation में एक चीज़ कम, देखिए Alligation होता है ये कंबाइंड एवरेज का कॉन्सेप्ट, ये आपकी कंबाइंड एवरेज होती है, और अगर कोई भी चीज़ एवरेज है तो वो दो चीज़ों के बीच में लाई करेगी। ऐसा नहीं हो सकता कि ये वाली वैल्यू भी सेवेंटी से कम हो जाए, अगर एक कम है तो ये वाली ज़्यादा होगी, ताकि ये ओवरऑल एवरेज सेवेंटी बन जाए। तो इसी वजह से हमारा जो आंसर है वो हो गया ऑप्शन बी नाइन्टी टू परसेंट। अब ये वाला आप खुद ट्राई कर सकते हैं, तो आई होप आपने ट्राई किया। अब देखते हैं वन फोर्टी क्वेश्चन है और सेवेंटी परसेंट पहले अस्सी क्वेश्चन। तो देखिए पहले अस्सी क्वेश्चंस यहाँ पे तो देखिए 140 क्वेश्चंस है और 70% सही आंसर है फर्स्ट 80 क्वेश्चन के। तो यहाँ पे 80 क्वेश्चंस और यहाँ पे 70% सही है, ये फर्स्ट पार्ट है। इसके बाद रिमेनिंग क्वेश्चन में कितने सही करें कि टोटल 60% आ जाए, है ना, ठीक है। और ये हमें बताना है। तो अगर पहले 80 क्वेश्चंस कर लिए तो अब 60 बचे, क्योंकि 140 थे ना, टोटल 140 थे, 140 में से 80 क्वेश्चंस आंसर हो चुके, तो यानी अब 60 क्वेश्चन बचे, तो यहाँ पे आएगा 60। यहाँ आप रेशियो कर सकते हो फोर इज टू थ्री का रेशियो, है ना, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है आपकी 10, है ना, या ये 10, इसका मतलब 3 की वैल्यू 10 है, तो 3 की वैल्यू 10 है तो कितना है, अप्रॉक्सीमेटली 3.3 मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, बोल सकते हैं भाई। 3 की वैल्यू 10 है, बेसिकली थ्री एक्स की वैल्यू 10, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टेन बाई थ्री, तो इसको बोल सकते हैं आप 3.33, है ना। ऐसे यहाँ 4 की वैल्यू क्या आएगी, तो बेसिकली ये टेन बाई थ्री आ रहा है, है ना, तो 4 को भी टेन बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो 4 इंटू टेन बाई थ्री ये हो गया फोर्टी बाई थ्री, और फोर्टी बाई थ्री होता है थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, यानी यहाँ पे जो वैल्यू आनी चाहिए वो आनी चाहिए थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री। अब जो यहाँ वैल्यू आएगी वो कैसे लेंगे, देखिए 70% इस बार ज़्यादा है, यानी ये वैल्यू जो है इससे कम होगी, तो ये वैल्यू होनी चाहिए 60% में से थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री हम माइनस कर लें, है ना, और ये percentage में आ जाएगा। तो 60 में से 14 अगर चला जाता तो 46 रहता, लेकिन ये तो इतना तो नहीं जा रहा, के लिए है ना 60 माइनस थर्टीन वन बाई थ्री, यही हो गया। इसको सॉल्व करना है तो 60 को क्या लिख सकते हो भाई, 59 थ्री बाई थ्री लिख सकते हो, और इसको लिख सकते हो थर्टीन वन बाई थ्री। अब इंटीजर इंटीजर ये हमने tricks डिस्कस किए कैलकुलेशन बूस्टर के प्लेलिस्ट में, आप देख सकते हो। तो 59 बेसिकली इसको लिख सकते हैं थ्री बाई थ्री, है ना, क्योंकि 1 का मतलब थ्री बाई थ्री। तो 59 माइनस ये आपका 46 हो गया, 59 माइनस 13, और थ्री बाई थ्री में से वन बाई थ्री चला गया, भाई थ्री बाई थ्री में से वन बाई थ्री चला गया तो वन माइनस वन बाई थ्री यानी कि टू बाई थ्री बचेगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा forty six two by three. अब ऐसे भी देख सकते हो, 60 में से अगर 14 चला जाता सीधा सीधा 46, पर 14 पूरा गया नहीं, कुछ कुछ पार्ट बचा है, सिर्फ थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री गया है, तो 46 से टू बाई थ्री ज़्यादा होगा, मतलब पॉइंट सिक्स सिक्स ज़्यादा होगा, है ना, फोर्टी सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स यहाँ पे आ जाएगा। अगर थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री को माइनस करते हैं तो forty six two by three option C हमारा करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा। इसी में एक गेम्स में भी आया है क्वेश्चन, 240 गेम्स थे, एक टीम चाहती थी क्रिकेट की कि 80% हम जीते, 65% खेले जा चुके, जिसमें सक्सेस रेट 75% ये आया आई सी ए आर में, तो बाकी में कितना सक्सेस रेट होना चाहिए percentage में, तो ताकि टारगेट तक पहुंच जाए। तो देखिए टू फोर्टी गेम्स हैं, तो टोटल टू फोर्टी गेम्स हैं और सिक्सटी फाइव परसेंट खेले जा चुके हैं। सिक्सटी फाइव परसेंट का मतलब sixteen, sixty five by hundred यानी थर्टीन बाई ट्वेंटी, तो ये आपका हो गया ट्वेल्व। तो इसका मतलब आपने ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स, तो वन फिफ्टी सिक्स गेम्स आप खेल चुके। तो कितने बच गए भाई, टू फोर्टी में से अब थर्टी फाइव परसेंट बच गए, तो सेवन बाई ट्वेंटी, तो eighty four, eighty four games बच गए। तो ये हमारे पास पहले तो हम ये डेटा निकालने के कितने गेम्स हो गए, तो ओवरऑल हमें जो है चाहिए एटी परसेंट। तो एटी परसेंट मेरे दोस्त हम लिखेंगे यहाँ पर बीच में, और पहले खेले जा चुके हैं वन फिफ्टी सिक्स गेम्स और दूसरी बारी में जा चुके हैं ट्वेल्व सेवन ज़ा एट्टी फोर, है ना। तो यहाँ पे टू फोर्टी गेम्स थे, तो पहले में सेवेंटी फाइव परसेंट था, तो ये हो गया सेवेंटी फाइव परसेंट। यहाँ बताना है क्या होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब आप इनका रेशो ले लीजिए, ट्वेल्व से कट रहे थे मेरे ख्याल से, तो रेशो ले लीजिए, कितना बन जाएगा ये, ट्वेल्व सेवन ज़ा एट्टी फोर, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी टू सेवन का रेशो बन जाएगा। अब यहाँ देखिए, यहाँ एटी और सेवेंटी फाइव का गैप कितना है, फाइव, है ना। तो भाई सेवन की वैल्यू फाइव है, तो अगर सेवन की वैल्यू फाइव है तो एक की वैल्यू कितनी होगी, फाइव बाई सेवन। तो भाई थर्टीन की वैल्यू कितनी होगी, ये होगी five by seven into thirteen, तो ये बन जाएगा सिक्सटी फाइव बाई सेवन, यानी कि यहाँ पे आ गया आपके पास में सिक्सटी फाइव बाई सेवन, ठीक है। अब ये सेवेंटी फाइव इससे कम है तो ये होना चाहिए eighty percent plus sixty five by seven, है ना। ये percentage में था तो हम इसको percentage में लिख रहे हैं, है ना। यहाँ फाइव परसेंट था गैप, तो ये आपका हो जाएगा परसेंट में सेवन नाइन सिक्सटी थ्री और टू बाई सेवन, तो ये आएगा अप्रॉक्सीमेटली आपका एटी परसेंट तो था ही, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, टू जीरो, तो नाइन पॉइंट टू के आसपास, तो eighty nine point something, eighty nine point two के आसपास आंसर है। एक ही ऑप्शन है विच इज़ ऑप्शन डी। तो अच्छा क्वेश्चन है, आईसीआर में आया हुआ है, सेम वे से आपने करना है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट टाइप में, Distinction वाले। 48% टोटल मार्क्स चाहिए पास करने के लिए, 80% चाहिए फर्स्ट क्लास विद Distinction करने के लिए। तो यानी जो पासिंग क्राइटेरिया है वो भी दिया है और अब फर्स्ट क्लास विद Distinction भी दिया है। अब एक स्टूडेंट के इतने मार्क्स आते हैं, इतने से फेल हो जाता है, तो कितने उसको फर्स्ट क्लास विद Distinction चाहिए। तो Distinction में क्या एक्स्ट्रा होता है, देखिए <clears throat> यहाँ पे आपके पास फोर्टी एट परसेंट आपको चाहिए थे पासिंग मार्क्स, तो पासिंग percentage जो थी वो थी फोर्टी एट। बट अगर Distinction चाहिए तो फर्स्ट क्लास Distinction चाहिए, उसके लिए चाहिए आपको एट्टी परसेंट, ठीक है। तो पहले तो पास कराएँ, उसके बाद Distinction करवाएँ उसको। तो पास करने के लिए देखिए एक स्टूडेंट के मार्क्स आए एट वन सेवन और वो पीछे रह गया फोर्टी सेवन मार्क्स, यानी अगर उसको फोर्टी सेवन और मिल जाते तो वो फोर्टी एट परसेंट स्कोर कर लेता टोटल। अगर हंड्रेड परसेंट का टोटल मार्क्स है किसी एग्जाम के तो फोर्टी एट परसेंट वो स्कोर कर लेता। तो ये कितना हो गया, यानी हमें फोर्टी सेवन देने पड़ेंगे इसमें, तो इसको दे दीजिए, तो ये हो गया फोर्टीन, इसके बाद में ये हो गया सिक्स और ये हो गया एट सिक्सटी फोर, यानी eight sixty four forty eight percent की वैल्यू है। तो यहाँ लिख सकते हैं eight sixty four forty eight percent की वैल्यू है। अब हमें कितना, उन्होंने कहा फर्स्ट क्लास से पास करवाना है तो एटी परसेंट चाहिए, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, eight sixty four by forty eight, cancel होता है तो काट दीजिए, फोर ट्वेल्व ज़ा हो जाएगा, फोर टू ज़ा फोर वन ज़ा, फोर टू ज़ा फोर वन ज़ा और फोर सिक्स ज़ा, तो ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व और एटीन, तो एक परसेंट की वैल्यू अट्ठारह मार्क्स हो गई। अब कितने परसेंट चाहिए हमें, तो भाई हमें चाहिए थे पास फर्स्ट क्लास लेने के लिए एटी परसेंट, तो एटी परसेंट की वैल्यू निकाल लीजिए यहाँ से। तो एटी परसेंट की वैल्यू होगी एटीन इंटू एटी, है ना, जो कि हो जाएगा वन फोर फोर जीरो। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। तो फर्स्ट क्लास Distinction में पास करवाने के बाद एक स्टेप और आगे जाना है, तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन बी वन फोर फोर जीरो। तो फोर्टी एट परसेंट की वैल्यू दी थी, बेसिकली एटी परसेंट की वैल्यू निकालनी थी, बस यही था क्वेश्चन। और फोर्टी एट परसेंट निकालने के लिए इसको पास करवाना था, तो हमने पास करवाया। सेम टाइप थर्टी सिक्स परसेंट पास होने के लिए चाहिए, एटी फोर परसेंट Distinction के लिए चाहिए। तो फेल हो गया स्टूडेंट सिक्सटीन मार्क्स से इतने मार्क्स लेके, तो पहले तो पास करवाया उसको, तो पासिंग percentage कितना है, पासिंग percentage है इसमें थर्टी सिक्स, और स्टूडेंट को Distinction लाने के लिए फर्स्ट क्लास में चाहिए एट्टी फोर परसेंट, ठीक है। तो पहले पास करवाते हैं, कितने मार्क्स लाया, थ्री नाइन्टी एट लाया, कितने से फेल हो गया, तो फेल हो गया जी सिक्सटीन मार्क्स से, तो सिक्सटीन दे दीजिए, तो ये हो जाएगा आपका चार सौ चौदह। तो चार सौ चौदह आपका थर्टी सिक्स परसेंट की वैल्यू है, आपको बताना है एट्टी फोर परसेंट की, तो यहाँ पे कर लीजिए चार सौ चौदह थर्टी सिक्स परसेंट की वैल्यू, तो एक परसेंट की value four one four by thirty six, one percent solve कर लीजिए, कटता है तो तो ये हो जाएगा ट्वेल्व से कट जाएगा, नहीं फोर से तो नहीं जा रहा है, तो टू से कर लीजिए तो टू ज़ीरो सेवन ये आ गया। अब थ्री से चला जाएगा तो थ्री सिक्स ज़ा और थ्री सिक्स ज़ा और थ्री नाइन ज़ा, फिर चला जाएगा थ्री से थ्री टू ज़ा और थ्री ट्वेंटी थ्री ज़ा, तो यानी एक परसेंट की वैल्यू आ गई ट्वेंटी थ्री बाई टू। हमें चाहिए थी एटी फोर परसेंट की वैल्यू, तो एटी फोर परसेंट के लिए twenty three by two into eighty four कर लीजिए, तो ये मार्क्स आ जाएंगे। तो ये आएगा आपका फोर्टी टू टाइम्स। अब देखिए मल्टीप्लाई कर लीजिए इसको, आंसर आपके सामने, तो ये हो जाएगा twenty three into two forty six और ट्वेंटी थ्री फोर ज़ा नाइन्टी टू और फोर कैरी था तो नाइन्टी सिक्स हो गया। तो करेक्ट आंसर हो गया option C which is nine sixty six. Same type है, उम्मीद करता हूँ कि आपने पहले ट्राई किया होगा, ICAR technician में आया है। ए स्कोर करता है sixty seven percent which is one ninety two marks more than the passing marks. B score करता है ट्वेंटी सेवन परसेंट और फेल होता है इतने मार्क्स से। तो ये हमारा प्रीवियस टाइप ही है जो हमने सेवन्थ पार्ट में भी किया था। ये मैंने इसलिए लिया है ताकि आप बोले ना, क्योंकि इसके बेसिस पे हम नेक्स्ट लेवल क्वेश्चन करेंगे कैट के। तो कैट और सी डी एस एग्जाम्स के जो पूछे हैं, तो देखिए ये मान लेते हैं टोटल हंड्रेड परसेंट मार्क्स। तो एक बच्चा फेल होता है, एक पास होता है, तो एक पास हो गया सिक्सटी सेवन परसेंट ले आया और पासिंग मार्क्स, पासिंग मार्क्स या पासिंग percentage से वन नाइन्टी टू ज़्यादा ले आया, तो इसको हमें पासिंग लाइन पे लाने के लिए वन नाइन्टी टू मार्क्स सब्ट्रैक्ट करने पड़ेंगे। और एक बच्चा ट्वेंटी सेवन परसेंट लाया और फेल हो गया फोर्टी एट मार्क्स से, तो इसको हमें फोर्टी एट मार्क्स देने होंगे। ये हम रूल जानते हैं कि दोनों को पासिंग percentage की लाइन पे लाना होता है। तो इक्वेशन बन गई ट्वेंटी परसेंट में फोर्टी एट जोड़िए और सिक्सटी सेवन परसेंट में वन नाइन्टी टू माइनस करिए। तो आप जानते हैं रूल हमने सीखा था कि इनका डिफरेंस होता है, तो यहाँ डिफरेंस आएगा फोर्टी परसेंट, इसको ऐड कर लीजिए तो ये आ जाएगा आपका टू फोर्टी। तो फोर्टी परसेंट की वैल्यू टू फोर्टी। तो अब पासिंग मार्क्स पूछा है, यानी कि किसी भी इक्वेशन में रख दीजिए। तो सपोज हम यहाँ पे रखते हैं twenty seven percent plus forty eight, तो यहाँ से एक परसेंट की वैल्यू हो जाएगी छः। हमें चाहिए थे पासिंग मार्क्स, तो ट्वेंटी सेवन परसेंट की वैल्यू निकाल लीजिए। अच्छा ट्वेंटी सेवन परसेंट हाँ कितना होगा, क्योंकि percentage पूछा है तो ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई दोनों साइड, तो ट्वेंटी सेवन सिक्स आया, यानी कि ट्वेंटी सिक्स है एक सौ बीस और फोर्टी टू, तो वन सिक्सटी टू मार्क्स आपके ट्वेंटी सेवन परसेंट हो गए। और उसमें फोर्टी एट और जोड़ने हैं, तो फोर्टी एट और जोड़ दिए, क्योंकि हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, यहाँ पे है ना, तो ट्वेंटी सेवन परसेंट आ गए वन सिक्सटी टू और इसमें फोर्टी एट और जोड़िए तो ये आपका हो जाएगा दो सौ दस marks which is option A. ये आया आपका यूपी पुलिस एसआई में 2021 के एग्जाम में। तो, तो आंसर ऑप्शन ए। तो जो पास नहीं हो रहा है उसको पास करवा दिया, और जो ज़्यादा लेके आ रहा था उसको भी कम करके पासिंग percentage की लाइन पे हम यहाँ पे ले आए और उनको इक्वेट कर दिया, आंसर आ गया हमारे पास। अब इसी पे सेम टाइप पे सीडीएस में क्वेश्चन आया है, एक कैंडिडेट स्कोर करता है एक्स परसेंट मार्क्स, फेल होता है ए मार्क्स से। तो देखिए अब वेरिएबल दिए हुए हैं बस, बाकी सब सेम है। तो यहाँ लेते हैं passing percentage equal to passing marks. तो एक कैंडिडेट एक्स परसेंट स्कोर करता है और फेल होता है ए मार्क्स से, यानी उसको अगर ए मार्क्स और मिल जाते तो वो इस लाइन पे आ जाता। इसके बाद दूसरा कैंडिडेट वाई परसेंट लाता है और बी मार्क्स ज़्यादा लाता है मिनिमम पासिंग मार्क्स है, यानी कि वो यहाँ कहीं है तो वाई परसेंट लाता है और कितने ज़्यादा लाता है, बी मार्क्स ज़्यादा लाता है। तो अगर हमें इसको सेम लाइन पे लाना है तो इसमें से बी मार्क्स सब्ट्रैक्ट करने पड़ेंगे और इसमें ए मार्क्स ऐड करने पड़ेंगे, तो इक्वेशन बन जाएगी। और टोटल मार्क्स जहाँ पे हंड्रेड परसेंट है, तो एक्स परसेंट को ए, एक्स परसेंट वाले को ए मार्क्स देने होंगे, वो पास होगा, और वाई परसेंट वाले में से बी मार्क्स लेने होंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो कि X percent minus Y percent, और ये बन जाएगा आपके पास में माइनस ए माइनस बी, तो माइनस कॉमन लेके लिख सकते हैं Y percent minus X percent, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी, है ना। तो ये हो गया। अब यहाँ पे ये percentage, अब हमें चाहिए था हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, तो यहाँ देखिए percentage percentage कॉमन है, कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पे percentage कॉमन अगर लें तो वन परसेंट कॉमन है दोनों में, तो ये हो जाएगा one minus X is equal to A plus B. तो एक परसेंट की वैल्यू हो जाएगी ए प्लस बी अपॉन भाई वाई माइनस एक्स, और टोटल मार्क्स कितने थे, हंड्रेड परसेंट थे, तो एक परसेंट की वैल्यू आ गई हंड्रेड परसेंट के लिए दो ज़ीरो लगा दीजिए दोनों तरफ, इधर भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई और इधर भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे इंटू हंड्रेड हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा hundred into A plus B upon Y minus X, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल है, एक परसेंट की वैल्यू निकाली और हंड्रेड की निकाली, मल्टीप्लाई कर दिया दोनों तरफ हंड्रेड से, तो आंसर हो गया option C, C D S twenty sixteen का क्वेश्चन है। इसके बाद आते हैं कैट एग्जाम पे, मैक्सिमम मार्क्स जो है वो एन है, पासिंग मार्क्स है फोर्टी फाइव परसेंट। अब देखिए इसमें वेरिएबल दिए हुए हैं, यहाँ पे आपके टोटल जो मार्क्स हैं ये मैक्सिमम पॉसिबल स्कोर एन है, ये एन है, और पासिंग मार्क्स है फोर्टी फाइव परसेंट है ना, कितने हैं फोर्टी फाइव परसेंट। अब एक कैंडिडेट के थर्टी सिक्स मार्क्स आते हैं, अब कैंडिडेट कितना लाता है, थर्टी सिक्स मार्क्स लाता है।
और फॉल शॉर्ट फेल हो जाता है 68% से। अब यहाँ गैप दिया हुआ है, अब ये पासिंग मार्क्स जो, जो भी पासिंग क्राइटेरिया है उसके 68% कम लेकर आता है, तो 68% से फेल होता है किसके, पासिंग क्राइटेरिया के। तो कहता है कौन सा करेक्ट है। तो देखिए इसमें आपने बस यही समझना है कि ये जो यहाँ पे 36 मार्क्स है, अगर आप ये मान लें कि आपके टोटल मार्क्स हैं, मान लेते हैं कुछ भी, चलो एनी ले लेते हैं, तो 45%। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, अगर ये बच्चा 36 मार्क्स लेके आ रहा है, अगर ये बच्चा 36 मार्क्स लेके आ रहा है और पासिंग लाइन के 68% से रह जाता है, इसका मतलब क्या आप ये नहीं बोल सकते कि अगर, अगर मेरी पासिंग लाइन 100% है, सपोज करिए पासिंग percentage की लाइन 100% है और ये बच्चा 68% उससे पीछे रह जाता है, तो क्या हम ये नहीं बोल सकते कि जो ये 36 है, जो ये 36 है, ये 32% की वैल्यू है इस पासिंग मार्क्स के। देखिए 68% से बच्चा रह जाता है, 36 मार्क्स लाता है तो 68% पासिंग के हिसाब से दिया हुआ है कि अगर पासिंग लाइन 100% है तो बच्चा 68% से फेल हो रहा है। इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि ये जो 36 है ये पासिंग लाइन का 32% है, बेसिकली 100 माइनस 38 है। भाई अगर ये वाला गैप 68% का है तो अभी तक उसने पक्का 32% का गैप कवर कर लिया होगा, जो कि मार्क्स में बनता है 36 मार्क्स स्टूडेंट। आई होप ये बात क्लियर है। बस इसमें यही बात समझने वाली है कि जो 36 है वो 32% ऑफ पासिंग मार्क्स की वैल्यू है। ठीक है, तो अब अगर आप ये समझ गए हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे तो जो 36 है, जो 36 है वो आपके 32% है पासिंग मार्क्स के। तो अगर हम पासिंग मार्क्स को 100% मान लेते हैं तो क्या आप 100% निकाल सकते हो, मतलब क्या आप पासिंग मार्क्स निकाल सकते हो? तो निकाल सकते हैं भाई, 1% की वैल्यू हो जाएगी 36 अपॉन 32, तो ये हो जाएगा फोर नाइन ज़ा फोर एट ज़ा, तो 1% की वैल्यू आ गई एट बाई नाइन। तो 100% की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगी नाइन, नाइन बाई एट, एक परसेंट की वैल्यू होगी nine by eight, nine by eight into hundred, ये आ गई। तो ये हो जाएगा आपका 2 और ये हो जाएगा आपका, अ, 25, तो ये आ गया आपका 225/2। इसका मतलब दोस्तों ये हो गए आपके पासिंग मार्क्स। ठीक है, अब ज़रा क्वेश्चन पे वापस आते हैं। ये हमने अपनी सिंप्लीफिकेशन के लिए लिया कि पासिंग मार्क्स 100% है, है ना, तो ये हमने पासिंग मार्क्स की वैल्यू निकाली है, लेकिन एक्चुअली में पासिंग मार्क्स जो है ना टोटल मार्क्स के 45% है। इसका मतलब जो टोटल मार्क्स थे एक्चुअली में जो एन थे ये उनके 45% की वैल्यू आई है, जो कि कितनी आई है, 225/2। आई होप मेरी बात समझ गए। तो ये जो है ये 45% की वैल्यू है, क्योंकि हमारे टोटल मार्क्स एन थे, 100 नहीं थे, 100 हमने पासिंग क्राइटेरिया रखा था दोस्तों, जिसकी वैल्यू आ गई है 225/2। अब ये जो 225/2 है ये 45% टोटल जो मार्क्स थे एन, उनका 45% है। तो हमें तो टोटल मार्क्स निकालने, यहाँ पे एन की वैल्यू दी हुई है, तो 45% की वैल्यू, 45% की वैल्यू 225/2 है। तो 1% की निकालिए और 100% की निकालिए, मतलब यहाँ पे जो एन है ये आप, आपका 100% है, ठीक है। ये 100% में पासिंग मार्क्स लिया था। अब जो एन है वो 100% माना जाएगा, तो ये वैल्यू 45% की तो निकाल लीजिए, 45 फाइव ज़ा, तो एक की वैल्यू होगी 2.5%, एक की वैल्यू होगी 2.5%। अब आप 100% की वैल्यू निकाल सकते हो, तो भाई 100% की वैल्यू हो जाएगी, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 100 से, तो इसको भी करेंगे 100 से, ये एक की वैल्यू 2.5 मार्क्स हो जाएगी, माफ़ कीजिएगा, 1% की वैल्यू 2.5 मार्क्स है, तो 100% की वैल्यू 250 मार्क्स हो जाएगी। तो इस रेंज में लाई करेगा 243 से 252 के बीच में। जबरदस्त क्वेश्चन है पासिंग फीलिंग पे। तो इसमें कॉन्सेप्ट क्या आपने सीखा कि अगर देखिए, अगर कोई बच्चा 36 मार्क्स लाता है और 68% पासिंग मार्क्स से फेल हो जाता है, तो इसका मतलब ये जो 32, 36 मार्क्स है ये आपके 100 माइनस 68% की वैल्यू है। जो भी पासिंग मार्क्स होंगे उसके 32% वो ऑलरेडी ऑब्टेन कर चुका है। तो 1% की वैल्यू हमने यहाँ से निकाली तो वो आ गई थी 9/8, और तो हमने टोटल क्राइटेरिया निकाला तो ये आ गया था 225/2, है ना। टोटल हमने पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया निकाला, ये पासिंग मार्क्स आ गए। अब एक और चीज़ दी थी कि जो पासिंग मार्क्स है वो टोटल मार्क्स के 45% है, तो यानी कि ये 45% की वैल्यू हो गई, तो 45% की वैल्यू हो गई, तो 1% की वैल्यू हो गई, 9 से 5 से चला जाएगा तो 5/2, और 100% की वैल्यू हो गई, इन टू में 100 कर दिया, तो ये आ गया आपका 250 मार्क्स। तो टोटल एग्जाम 250 मार्क्स का हुआ था, आंसर हो गया ऑप्शन बी। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, मीना स्कोर करती है 40%। अब ये और अच्छा क्वेश्चन है, कैट में आया है, देखिए ध्यान से। 40%, एग्जामिनेशन में स्कोर करती है, ठीक है, तो 40% किसी एग्जाम में स्कोर करती है और रिव्यू के बाद अगर उसका स्कोर 50% से बढ़ाया जाता है, अब देखिए 40% स्कोर कर रही है, यानी कि अगर आप उसके मार्क्स 50% से बढ़ाते हैं, 50% ऑफ 40, 40 का 50%, तो ये होगा 20, यानी कि 20% और बढ़ा रहे हैं, यानी 60% अगर कर दें तो फिर वो फिर भी फेल होती है। देखिए 60% करने के बावजूद भी पासिंग percentage की लाइन से पीछे है। कितने मार्क्स पीछे है? थर्टी फाइव मार्क्स पीछे है, है ना। ये आपकी पासिंग percentage की लाइन है दोस्तों। अगर किसी स्टूडेंट के मार्क्स फिफ्टी परसेंट जो उसके अभी आए हैं उसमें फिफ्टी परसेंट ऐड कर दिए जाए, यानी कि फोर्टी का फिफ्टी परसेंट ट्वेंटी परसेंट, यानी अगर सिक्सटी परसेंट कर दिए जाए तो वो स्टूडेंट थर्टी फाइव मार्क्स से अभी भी फेल होती। ये पहली कंडीशन है यहाँ तक। अब देखिए, अगर पोस्ट रिव्यू मार्क्स को ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज किया जाता, यानी कि फोर्टी परसेंट को ट्वेंटी परसेंट, फोर्टी परसेंट का twenty percent one by five, और ये होता है आपका एट, यानी कि अगर उसके मार्क्स फोर्टी एट परसेंट कर दिए जाते तो फिर उसके मार्क्स सात मार्क्स ज़्यादा होते पासिंग स्कोर से, यानी अब वो इस लाइन के इधर होती, यानी कि अगर आप वो फोर्टी एट परसेंट स्कोर कर रही होती तो वो सात मार्क्स ज़्यादा लेकर बैठी होती पासिंग मार्क्स से, है ना। पासिंग मार्क्स या पासिंग percentage के हिसाब से आप देख सकते हो, दोनों इक्वल ही होते हैं, पासिंग percentage से पासिंग मार्क्स बनते हैं, तो सात मार्क्स ज़्यादा। अब देखिए रूल हमें पता है कि भाई अगर वो पासिंग लाइन से उधर जा रही है, उस साइड जा रही है, ज़्यादा लेके आ रही है, तो उतने मार्क्स कम कर लो, तो forty eight percent minus seven और यहाँ sixty percent plus thirty five, तो यहाँ गैप आ गया ट्वेल्व परसेंट का, और thirty five plus seven forty two. तो दोस्तों ट्वेल्व परसेंट की वैल्यू फोर्टी टू, तो टू परसेंट की वैल्यू आपकी सेवन, तो टू परसेंट की वैल्यू सेवन हो गई। तो इसने बोला स्कोर नीडेड percentage marks कितने हैं, तो कहीं पे भी आप रख दीजिए। अब टू परसेंट की वैल्यू सेवन है तो टेन परसेंट की वैल्यू आएगी थर्टी फाइव, और सिक्सटी परसेंट की वैल्यू, तो सिक्सटी परसेंट तो ऑलरेडी परसेंट में ही है, तो हमें आंसर भी percentage में चाहिए, तो हमें थर्टी फाइव को देखना है। तो थर्टी फाइव आप देख सकते हो सीधा सीधा दस परसेंट है, तो सिक्सटी परसेंट तो अब हम देखिए ये निकालने के बाद जैसे हमने देखा कि ट्वेल्व परसेंट की वैल्यू फोर्टी टू और हमने देखा टू परसेंट की वैल्यू सेवन, तो किसी में भी पुट करिए, तो हमने यहाँ पुट किया तो sixty percent plus thirty five पे करिए या इसमें करिए, तो ये निकालना थोड़ा ईजी है। सिक्सटी परसेंट ऑलरेडी percentage में, थर्टी फाइव कितना परसेंट होगा, तो देखिए दो परसेंट अगर सात है तो थर्टी फाइव इसका दस परसेंट होगा, क्योंकि दोनों तरफ पाँच से मल्टीप्लाई, तो सिक्सटी परसेंट पहले से ही है और दस परसेंट और है, इसका मतलब सेवेंटी परसेंट उसको पास करने के लिए चाहिए होंगे। तो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन ए। जबरदस्त क्वेश्चन है, बस आपने इसमें ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको ये रिव्यू करने के बाद जो बढ़ाया उसके बाद फिर पासिंग और फेलिंग की कंडीशन लगानी है, रिव्यू करने के बाद जो बढ़ाया उस पर लगानी है, बस यही एक्स्ट्रा इसमें आपको चीज़ ध्यान रखनी है। तो आंसर हो गया ऑप्शन ए। इसके बाद देखिए नेक्स्ट टाइप, एक स्टूडेंट के ट्वेंटी टू मार्क्स आते हैं ज़्यादा फ्रेंच में जर्मन से, है ना। तो दो लैंग्वेज है, एक फ्रेंच है और एक जर्मन है। अब ध्यान से देखिए ये वाली लाइन, जर्मन के जो मार्क्स है, जर्मन के मार्क्स है ट्वेंटी एट परसेंट फ्रेंच और जर्मन के सम से। ध्यान से देखिए जर्मन के मार्क्स 28% हैं टोटल के, है ना, फ्रेंच और जर्मन। तो हम ये लिख सकते हैं कि जर्मन के जो मार्क्स है 28% है, तो 28% का मतलब हो गया सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे आप कर सकते हो फोर सेवन ज़ा और फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा। इसका मतलब ध्यान से आप देखेंगे कि सेवन बाई ट्वेंटी फाइव, इसका मतलब ये हो गए मेरे जर्मन के मार्क्स, हाँ, और ये हो गए 28% सम है ना, सम है। इसका मतलब अगर ये जर्मन है तो फिर ये जर्मन प्लस फ्रेंच है। क्या है? जर्मन प्लस फ्रेंच है। आई होप मेरी बात समझ रहे हैं। देखिए जर्मन जो है 28% है टोटल जर्मन प्लस फ्रेंच का, तो इसका मतलब German upon German plus French, इसकी वैल्यू क्या होगी 28/100, यानी कि ये होगी सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। तो ये चीज़ हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं मेरे दोस्त, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जर्मन प्लस फ्रेंच 25 है, तो जर्मन कितना है? 7 है, जर्मन 7 है। तो क्या आप बता सकते हो फ्रेंच कितना है मेरे दोस्त? भाई जर्मन 7 है, देखिए जर्मन 7 है और जर्मन प्लस फ्रेंच 25 है, तो भाई फ्रेंच कितना होगा? 25 माइनस सेवन अट्ठारह होगा। तो जर्मन 7 है, फ्रेंच 18 है, तो क्या है देखिए जर्मन 7 है, फ्रेंच 18 है। यहाँ पे कहा है स्टूडेंट के 22 मार्क्स ज़्यादा है फ्रेंच में, तो यहाँ हमारे अकॉर्डिंग कितने ज़्यादा है? हमारे अकॉर्डिंग आप देख सकते हो 11 नंबर ज़्यादा है, 7 और 18 का डिफरेंस 11, और क्वेश्चन में दिया हुआ है कि 22 मार्क्स ज़्यादा है, इसका मतलब 2 का मल्टीप्लाई फैक्टर आ रहा है, एक की वैल्यू 2, 2 मार्क्स हो गई। तो पूछा क्या है फ्रेंच मार्क्स, तो भाई फ्रेंच मार्क्स है 18, तो 18 की वैल्यू क्या हो जाएगी, इंटू 2 हो जाएगी, भाई एक की वैल्यू 2 मार्क्स आ गई, तो 18 की वैल्यू 36 मार्क्स, तो आंसर हो गया ऑप्शन बी। अगर पूछता जर्मन के कितने, तो 7 को 2 से मल्टीप्लाई कर देते तो ये 14 आ जाता आंसर, ठीक है। आई होप ये चीज़ क्लियर है। तो बस ये इक्वेशन को यूज़ किया है, German upon German plus French seven by twenty five, तो ये सा-, 7 जर्मन है, तो फ्रेंच और जर्मन का टोटल आपका 25 है, तो फ्रेंच 18 हो गई। अब इन दोनों का गैप 11 का है, 11 की वैल्यू 22 है, तो एक की वैल्यू 2 हो गई, तो 18 की वैल्यू निकालनी थी, तो 18 इंटू टू हो गई 36, विच इज ऑप्शन बी। एक और यहाँ पे आया, दो स्टूडेंट हैं, अ, एग्जाम में बैठते हैं, ए के मार्क्स 8 ज़्यादा है बी से, and marks of the former was 55% of the sum of their marks. Former मतलब ए यहाँ पे, तो सी एच एस एल में आया है। देखिए तो इस लाइन को पकड़ते हैं, फॉर्मर मतलब ए के मार्क्स दोनों के सम के मार्क्स के, यानी कि ए प्लस बी दोनों के सम के मार्क्स का फिफ्टी फाइव परसेंट है। आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि जो ए के मार्क्स हैं वो फिफ्टी फाइव परसेंट है दोनों ए प्लस बी के मार्क्स है, यानी कि A upon A plus B के मार्क्स का रेशियो फिफ्टी फाइव अपॉन हंड्रेड हो गया, विच इज़ इलेवन बाई ट्वेंटी। तो ये बन गया इलेवन बाई ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ देखिए ए के मार्क्स इलेवन और ए प्लस बी के ट्वेंटी, तो भाई अगर ए के मार्क्स इलेवन है और ए प्लस बी के ट्वेंटी है, तो अगर यहाँ इलेवन की वैल्यू रखेंगे तो बी कितना होना चाहिए, तो बी होना चाहिए नाइन। इसका मतलब ए के ग्यारह हो गए तो बी के नाइन हो गए। यहाँ बोला है ए के मार्क्स आठ ज़्यादा हैं बी से, यानी कि डिफरेंस दिया है एट मार्क्स का। अब आप सॉल्व कर सकते हो, यहाँ डिफरेंस आ रहा है दो मार्क्स का जिसकी वैल्यू एट है, तो दो की वैल्यू एट मार्क्स, तो एक की वैल्यू चार मार्क्स। किसका पूछा है? Sum of marks obtained by A and B, यानी कि सम ही पूछ लिया तो बीस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सम बीस था ना भाई, ए प्लस बी बीस था, एक की वैल्यू चार, तो बीस की वैल्यू बीस इंटू चार यानी कि eighty marks, which is option B. अब देखिए Comparison बेस पे आ गए हैं। किसी एग्जाम में ए को मिलते हैं टेन परसेंट ज़्यादा बी से, बी को मिलते हैं ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा सी से, और सी को मिलते हैं थर्टी टू परसेंट लेस डी से। Comparison हो गया, ए को इतने मार्क्स मिले ज़्यादा सी से, तो बी को कितने मिले एस सी जी एल मेन्स में। तो देखिए टेन परसेंट ये होता है वन बाय टेन, तो अगर हम लिखें यहाँ पे ए बी और सी और डी, तो अगर ए को टेन परसेंट ज़्यादा मिले बी से, तो अगर बी को टेन मिले तो ए को ग्यारह मिलेंगे, बोल सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद बी को ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा, ट्वेंटी परसेंट होता है twenty by hundred one by five, तो अगर सी को फाइव मिले तो बी को मिलेंगे फाइव प्लस वन सिक्स, वही सेम जैसे अगर बी को टेन मिले तो ए को मिले टेन प्लस वन इलेवन, ऐसे। तो यहाँ पे अगर सी को फाइव मिले तो सी को फाइव मिले तो फिर बी को मिलेंगे सिक्स, तो ये हो गया सिक्स, तो ये रेशो बन गया हमारा। इसके बाद सी ऑब्टेन थर्टी टू परसेंट लेस, तो थर्टी टू अपॉन हंड्रेड इसका होता है एट बाय ट्वेंटी फाइव, तो सी को डी से इतने कम मिले, यानी अगर डी को ट्वेंटी फाइव मिले तो सी को twenty five minus eight seventeen मिलेंगे, है ना। तो अगर डी को ट्वेंटी फाइव मिले तो सी को मिलेंगे सेवनटीन, क्योंकि कम है, पिछली बार ज़्यादा था तो प्लस किया था, है ना। देखिए यहाँ पे प्लस था, यहाँ पे भी प्लस था, तो ये रेशो बन गया दोस्तों। अब आप जो भी इसने पूछा निकाल सकते हो। अब इसका शॉर्टकट डायरेक्ट कर सकते हैं। तो ए का अगर रेशो निकालना है तो ये हमने रेशो में प्रॉपर किया हुआ है, बहुत सारे शॉर्टकट्स हैं। आप बेसिक क्या करें कि ये अगर कंटिन्यूस दिया हुआ है तो इस टेन को आगे लिख लें, और यहाँ जो है ये फाइव को आगे लिख लें और यहाँ ये सिक्स को पीछे लिख लें, यहाँ पे सेवनटीन को पीछे लिख लें, ऐसे और ऐसे वर्टिकली मल्टीप्लाई करते हैं। हालांकि ये आता ऐसे है कि हम ये बीच वाला common multiple common number same करते हैं, बट आप डायरेक्टली याद रख सकते हो। तो ये हो गया जी eleven into six into seventeen, A हो गया, बी हो गया ten into six into seventeen, C हो गया ten into five into seventeen और डी हो गया ten into five into twenty five. अब बोला ए टू सेवेंटी टू मार्क्स ज़्यादा लाता है सी से, तो ए जो है वो टू सेवेंटी टू मार्क्स ज़्यादा लाता है सी से। तो अब इन दोनों का डिफरेंस दिया है, है ना, देखिए इन दोनों का डिफरेंस दिया है। तो अब आप मल्टीप्लाई ना करें, स्मार्ट खेलें यहाँ पे, क्योंकि ए और सी का Comparison है। तो देखिए eleven into six into seventeen और ten into five into seventeen common निकालिए। यहाँ डिफरेंस करना है तो कॉमन यहाँ पे है आपका, एक तो टू कॉमन है, इसमें टू है, इसमें टू है और एक सेवनटीन कॉमन है। तो टू इंटू सेवनटीन बाहर निकालिए, क्या बचा, तो ये बचेगा इलेवन और यहाँ बचेगा थ्री, क्योंकि टू थ्री ज़ा सिक्स होता है, और माइनस यहाँ पे टू कॉमन हो गया तो फाइव इंटू फाइव आपके पास में ट्वेंटी फाइव, तो ये बन गया thirty three minus twenty five. अब डिफरेंस थोड़ा जल्दी निकल आएगा और ये थर्टी फोर से मल्टीप्लाई हो गया, तो यानी कि ये हो गया आपका थर्टी फोर इंटू में आपका एट। तो भाई इस ये आ गया डिफरेंस दोनों का, इसकी वैल्यू दी हुई है यहाँ पे टू सेवेंटी टू, तो टू सेवेंटी टू वैल्यू आपके डिफरेंस की है। ये ए था और ये पूरा डी था। तो यहाँ से सॉल्व कर लीजिए, क्या थर्टी फोर से कटता है, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, हाँ जी कट जाएगा, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और एट फोर ज़ा थर्टी टू, तो एक की वैल्यू एक यूनिट आ गई है। तो भाई एक की वैल्यू एक यूनिट आ गई, तो बोला है मार्क्स ऑब्टेन्ड बाय बी, तो ये रहा बी, बी के मार्क्स बताइए, ये रहा बी आपका, तो बी के मार्क्स बताइए। तो इसको सॉल्व कर सकते हैं सीधा, तो टेन इंटू सिक्सटी, अब क्योंकि एक यूनिट की वैल्यू एक आ गई तो पूरा ही कट गया, तो ये हो गया आपका सिक्सटी और इंटू सेवनटीन, है ना। तो सिक्सटी इंटू सेवनटीन कितना होता है, वन जीरो टू जीरो, तो आंसर हो गया आपका ऑप्शन सी। तो Comparison में आपने ऐसे रेशो बना के फिर सॉल्व करना है। करेक्ट आंसर हो गया वन जीरो टू जीरो, क्योंकि वन यूनिट की वैल्यू आपकी वन ही आ रही है। ए बी सी तीन स्टूडेंट है, Comparison बेस्ड, अट्ठारह मोर मार्क्स ए के आते हैं और बी से, और सी से बी बारह परसेंट कम आते हैं। बी के इतने मार्क्स हैं, सी के बताइए। देखिए ए बी और सी, तो ए के अठारह परसेंट ज़्यादा आते हैं, अठारह परसेंट यानी कि नाइन बाई फिफ्टी। तो अगर बी के फिफ्टी आते हैं तो ए के fifty plus nine fifty nine आने चाहिए।
तो अगर बी के फिफ्टी आते हैं तो ए के फिफ्टी नाइन आने चाहिए, ठीक है। अब ए का ही Comparison दिया है, देखिए कि ए के मार्क्स ट्वेल्व परसेंट कम है सी से, तो ट्वेल्व परसेंट होता है आपका थ्री बाय ट्वेंटी फाइव, यानी कि अगर सी के ट्वेंटी फाइव है, अगर सी के ट्वेंटी फाइव है तो ए के ट्वेंटी फाइव माइनस थ्री होने चाहिए, ट्वेंटी टू होने चाहिए, यानी कि ए के ट्वेंटी टू होने चाहिए। तो यही था इसमें, तो ये रेशो बन गया। अब आपको एक ए को इक्वल करना है, सारे आंसर आ जाएंगे। बी के मार्क्स दिए हैं तो पहले इसको इक्वेट करते हैं। अगर इसको इक्वेट करना है तो इसको फिफ्टी नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि प्राइम नंबर है, और इसको ट्वेंटी टू से, तो इसको फिफ्टी नाइन से, तो इसको भी फिफ्टी नाइन से, और इसको ट्वेंटी टू से। तो ये हो गया आपका फिफ्टी नाइन इंटू ट्वेंटी टू और ये हो गया twenty two into fifty nine. A same हो गया, बी फिफ्टी इंटू ट्वेंटी टू और ये हो गया। तो अब आप देखिए सी का पूछ रहा है तो ये पूछ रहा है, बी के दिए हैं, इसका मतलब ये हमारे पास बी है। तो देखिए फिफ्टी इंटू ट्वेंटी टू ये बी है हमारे पास, जिसकी वैल्यू दी हुई है आपको, तो फिफ्टी इंटू ट्वेंटी टू इसकी वैल्यू दी हुई है मेरे दोस्त दो सौ बीस, ये रही। तो ट्वेंटी टू से टेन टाइम चला गया, तो ये इससे चला गया, तो पाँच मार्क की वैल्यू मतलब पाँच यूनिट की वैल्यू एक हो गई, तो एक यूनिट की वैल्यू एक बटे पाँच हो गई, ये हो गई। अब पूछा किसका है, सी का पूछा है, तो सी हमारा ये रहा, तो सी का पूछा है तो एक यूनिट की वैल्यू इतनी हो गई, तो twenty five into fifty nine unit की वैल्यू कितनी होगी, एक बटे पाँच into twenty five into fifty nine, तो ये हो गया फाइव फाइव ज़ा, और फिफ्टी नाइन इंटू फाइव आप कर लीजिए, लास्ट में फाइव आएगा, एक ही ऑप्शन में है, तो सिक्सटी फाइव से पाँच कम, तो तीन सौ माइनस पाँच, टू नाइन्टी फाइव, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये डिफरेंट था बिल्कुल, इसमें आपको इसको सेम करना था, रेशियो का कॉन्सेप्ट यूज करके होना था ये क्वेश्चन। तो ये हो गया आंसर ऑप्शन बी। तो दोस्तों ये था आज का सेशन जिसमें हमने देखा ये सभी टाइप के क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत मजा आया। ऐसे और सेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप live classes लेना चाहते हैं तो आप दिए हुए टेलीग्राम लिंक पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।